अगर आप पीएचीडी करना चाहते आपके लिए शांदर निकल कर आई है पीएचीडी एडमिशन का नोटिफिकेस्टन रिलीच कर दिया गया है अप्लाइग मोड ऑनलाइन है लांस्ट डिट आपका 11 अगरस दोजार तईस यानि एक्जाम का डेट भी डिकलियर है और इंट सांदर आपके लिए तो चलिए देखते हैं कहां से निकली हुए यह निकली हुए रामकृष्ण मिशन विवेकानंद सेंटरी कॉलेज जहारा श्वामी विवेकानंद सेंटर फोर मल्टिडिस्मेलरी रिशर्च इन वैसिक साइंस और सोसल साइंस यहां से वेकंसी आई है औ it is hereby notified for all concern that applicants are invited, applications are invited from eligible male countries, in the prescribed form for admission in PhD programs in Swami Vivekananda Center for Multidisciplinary Research in Basic Science and Social Science of our college under West Bengal State University for the academic session 2023-2024, the candidates may download the application form, आप download कर सकते हैं, application form को, from the college website, college के website से, fill up form is to be submitted along with the application fee, application fee receive के साथ आपको आवे दन जमा कर देना है, जो कि आपको पंदर सवर्ज पर फी रखा गया है, through bank transfer nap to following link, यह आपका जो link दिया गया है, इसके माद्यम साथ 29 जुलाई से लेकर 11 अगस्त, 11 अगस्त तक आप fee को जमा कर सकते हैं, या आवे दन को दे सकते हैं, और जो आपका दिया है, link for submission of form and fee receive, application को कर सकते हैं, submit करने के लिए, और फी जो आपका receipt है, वो प्राप्त करने के लिए यह link दिया गया है, इस link के माद्यम साथ उसे कर पाएंगे, अगर आप इस college को गूगल में search करेंगे, तो आपको वहाँ पर इसका official website भी मिल जागा, उस website पर जाकर आप online आउदन कर पाएंगे, और जब आपको payment होगा, payment का पूरा detail दिया है ना, पंजाब निश्नल बैंक का, बैंक का account नमबर दिया, आयफेसी दिया है, यह जब आप कर देंगे, तो आपको यहाँ पर इस link पर जाके, फी लिशिट आपको मिल जाएगा, कॉलेज को official website में यह साल लिंक आपको दिख जाएगा, लिस्ट है, कौन-कौन सब्जेक्स से आई हुई है, कितने सीटे हैं, तो सब्जेक्ट है, बोटनी, मैथमेटिक्स, जिलोजी, क्यमेश्ट्री और फिजिक्स, बोटनी में सबसे अल 18, मैथमेटिक्स में 12, और एक्जाम आपका होगा, साथ एक्जाम बेस लेकर, आपका 50 नमर का अलग से फिर इंटर्विव रखा गया है जो एक्जाम में मिनिमम 55 50 परसंट लाएंगे कम से कम 55 पर प्लाना होगा वही क्वालिफाई समझे जाएंगे उसे फिर इंटर्विव के लिए बुला जाएगा और 50 नमर का वह इंटर्विव देंगे इंटर्विव और इंटर्विव दोनों को मिला के मेरिट बनेगा उसके रहाँ पर कंडिज को सीट अलट हो जाएगे यहां पर दिके फी आट टाइम अपर दिया गया है फी क्या रहने वाला है इसके आपका इंटर्विव में किने किने मैं का सकते हैं बुलाए जाएगा वो डेट यहां पर दे दिया गया है यह 17 आट को वो डे वो आपको डिकलर कर दी जाएगा इंटर्विव के लिए अंतिम रूप से कौन-कौन चैनिद हुए हैं अधियों मैं मैं जितनी भी बातें थी हम लोगों ने कर लिया है उमिद करता हूं आपको कोई परिशानी नहीं होगी इस आप फर्म भर पाएंगे तो आप फिर भी आपको कोई दिक्कत है तो हमें कमेंट करें मैं आपको जरूर्व रिप्लाय दूँगा ठैंक्यों वेरी बटन को क्लिक करें ताकि आने वेले नेक्स्ट अभी वीडियो इसकी नोटिक्विक्न आपको मिल सकते थैंक्यों धन्यवाद